हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के बारे में। इस कंपनी के अंदर दोस्तों जैसे ही गवर्नमेंट ने ऑफर फॉर सेल कल अनाउंस किया, उसके बाद में हमें आज पाँच से लेकर साढ़े पाँच परसेंट तक की गिरावट देखने को मिली है। तो ये गिरावट और भी यहाँ पर कंटिन्यू नज़र आ सकती है क्या, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। एंड काफ़ी निवेशक ऑलरेडी हाई वैल्यूएशन पर शेयर को खरीद कर बैठ गए, यानी कि हाई प्राइस पर। तो यहाँ पर वो एवरेज कर सकते हैं क्या, और बेस्ट जो प्राइस रहेगा एवरेज करने का वो लेवल कौन सा रह सकता है। एंड जो लोग फ्रेश भी एंट्री लेना चाहते हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के अंदर, उन सभी के लिए भी यहाँ पर हम कुछ पॉइंट अंडरस्टैंडिंग करने वाले हैं। देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है। ऑफर फॉर सेल के बाद में हमारा रिएक्शन कैसा रहना चाहिए उसके बारे में यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। एंड ऑफर फॉर सेल का इम्पैक्ट कोई कंपनी के ऊपर पड़ता है क्या, और ये ऑफर फॉर सेल कंसेप्ट का यहाँ पर बेचने वाले को फ़ायदा है या जो कंपनी के शेयर बेचे जा रहे हैं उसको नुकसान है या फ़ायदा है, वो हम समझ लेते हैं। देखिए कंसेप्ट क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। एक बात याद रखना दोस्तों, जो ऑफर फॉर सेल है ये किस लिए आया है, ये गवर्नमेंट को पैसा यहाँ पर कलेक्ट करना है बोलकर आया है। एंड दूसरा रीज़न मैंने आपको एक कवर कर कर बताया था, जो सेबी का रूल है, सेबी के रूल के हिसाब से प्रमोटर का स्टेक कम करना ही था उनको, इसलिए यहाँ पर गवर्नमेंट ने क्या किया, HAL इस कंपनी के अंदर 3.5% स्टेक बेच दिया। तो आप बात समझ रहे हैं कि कंपनी के ऊपर कोई भी इम्पैक्ट नहीं है ऑफर फॉर सेल का, सिर्फ प्राइस डिस्काउंट में वो बेच रहे हैं, मार्केट में ऑफर लगाया उन्होंने, ऑफर फॉर सेल यानी कि बेचने वाले को ज़रूरत है, खरीदने वाले को नहीं। यानी कि खुद गवर्नमेंट, सोचिए ना आप ही, जो शेयर करीब यहाँ पर सत्ताईस सौ अट्ठाईस रुपये को चलता था वो चौबीस सौ रुपये पर बेच रहे हैं, तो बेचने वाला ही यहाँ पर ज़रूरत के लिए बेच रहा है ना, तो कंपनी के ऊपर एक रुपये का भी हमें यहाँ पर इम्पैक्ट देखने को नहीं मिलेगा। घबराने की ज़रूरत नहीं है। और मैंने कल भी आपको एक बात बताई दोस्तों कि जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स का जो शेयर क्रैश होगा तब उसके अंदर बाइंग करना स्टार्ट करना चाहिए जो निवेशक ने हाई लेवल पर खरीदारी की है। अभी एक निवेशक का कमेंट भी था यहाँ पर कि सर मैंने उनतीस सौ रुपये के करीब यहाँ पर खरीदारी की है, तो मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा कहाँ खरीदना चाहिए। चलिए डिटेल देख लेते हैं। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करना, कमेंट में बताना कोई क्वेश्चन क्वेरीज हो आपके, उसके आंसर हम देने की कोशिश करेंगे। एंड यहाँ पर आपके माइंड में जो भी यहाँ पर कोई अदर कंपनी के बारे में भी सवाल आते हो वो भी पूछिए। एंड यहाँ पर दोस्तों ज़रूर आप यहाँ पर हो सके उतना लाइक कीजिए, जिससे निवेशक को पता चलेगा कि यहाँ पर क्या हो रहा है ऑफर फॉर सेल का इम्पैक्ट HAL इस कंपनी के ऊपर। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि स्टॉक के अंदर जो करेक्शन है काफ़ी तेज़ी से देखने को मिला और थोड़ी इम्प्रूवमेंट भी इसके अंदर दिखाई दे रही है। आपको ये बात पता होनी चाहिए कि इतने बड़े डिस्काउंट का फ़ायदा कोई ना कोई निवेशक तो ज़रूर लेगा और फिर से ये नॉर्मल स्टॉक परफॉर्मेंस में आ जाएगा। टाइम लेगा बट कंपनी में आपको कमबैक देखने को मिलने वाला है, क्योंकि ये स्टॉक ज़्यादा करेक्ट होता भी नहीं है। और पिछला जो मैंने चार्ट पैटर्न आपको दिखाया इसका एक साल का, उसके अंदर भी आप देखिए हो सके उतना यहाँ पर इसके अंदर गिरावट होती है कितनी, देखिए कम से कम यहाँ पर 9-10% बहुत हो गया 15%, उससे भी ज़्यादा यहाँ पर तो करेक्ट ये स्टॉक होते हुए नज़र आता ही नहीं है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स में एबिलिटी क्या है, देखिए इस कंपनी का बिजनेस स्ट्रक्चर और इसको लगातार मिलते हुए ऑर्डर्स, ये देखिए एक वीक पहले ही इनको छः सौ सड़सठ करोड़ का यहाँ पर ऑर्डर मिला है। उसके बाद में बहुत से ऑर्डर इन्होंने बुक किए और ये देखिए यहाँ पर 84,000 करोड़ के ऑर्डर पेंडिंग है इनके। आप ये भी पढ़ सकते हैं, एक महीने पहले की न्यूज़ है। आप यहाँ पर और भी पढ़ सकते हैं जो खुद यहाँ पर फाइनेंस मिनिस्टर तरफ से अनाउंस किए हैं, बहुत से ऑर्डर वगैरह इनको मिले हैं। तो आप ये पॉइंट को अंडरस्टैंडिंग करना, बाकी अपडेट आते जाते रहेंगे, बट जो कंपनी के लिए फेवरेबल इन्वायरमेंट क्रिएट कर रहे हैं गवर्नमेंट तरफ से, जो इनको बेनिफिट दिए जा रहे हैं वो कभी बदलेंगे नहीं, ये बात आपके माइंड में रहना चाहिए। और ऑफर फॉर सेल का कोई ज़्यादा इम्पैक्ट स्टॉक प्राइस पर होता नहीं है। हमने अब तक बहुत से कंपनियों के बारे में भी समझा है, आपने देखा होगा ना, यहाँ पर IRCTC का ऑफर फॉर सेल आया था, उसके अंदर क्या हुआ, कंपनी ख़त्म हो गई क्या? नहीं ना। क्या यहाँ पर गिरता है शेयर फिर से कम बैक कर लेता है धीरे धीरे, तो घबराने वाली बात नहीं है। अभी इसके अंदर हम करेक्शन का लेवल कहाँ तक एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो दोस्तों देखिए ऑलरेडी ये स्टॉक 11% के करीब करेक्ट हो चुका है। अगर इसमें प्रॉफिट बुकिंग भी हुई तो मैं आपको बता सकता हूँ, देखिए इसका सपोर्ट लेवल तेईस सौ रुपये का रहेगा यहाँ पर HAL इस स्टॉक का। तो नज़र रखिए, अगर ये स्टॉक अगर तेईस सौ के नीचे यहाँ पर आ गया तो फिर हम कह सकते हैं कि अच्छा खासा बड़ा करेक्शन देखने को मिल सकता है। तो सपोर्ट लेवल अच्छा है इसका तेईस सौ रुपये का, तो नज़र रखिए, कंटिन्यू रहना इसके अंदर फ़ायदेमंद रहेगा। अभी लास्ट डिसीजन आपके रहेंगे दोस्तों, बट मेरा काम है आपको डिटेल बताना। एंड कंपनी के अंदर पोटेंशियल ज़रूर है, कंपनी के मार्जिन बहुत अच्छे से इम्प्रूव हो रहे हैं, इनकम में भी ग्रोथ है, रेवेन्यू भी धीरे धीरे कम बैक।